साइन्स से ग्रेजुएट, मैकाइनिकल से बी-ई और अमेरिका से मास्टर आप साइन्स यासी डिग्री लेने के बाद यदि कोई डेरी प्रोड़क्ट पर काम करता न जराए तो थोड़ा आठपटा लगता है है ना? लेकिन दोस्तों कहते हैं कि अगर इंसान एक अच्छी सोच के साथ आगे बढ़े तो वह छोटे से छोटा काम करके भी सफल हो सकता है और इसी बात को साबित किया है वर्गिस कुरियन जी ने जिन्हें अमुल कंपनी का फाउंडर माना जाता है दोस्तों दरसल अमुल कंपनी के शुरुवात गुजरात के छोटे छोटे गाउं के गरीब दूद उत्पादकों को उनका हग दिलवाने के लिए किया गया था और यह बात है करीब 1946 की जब भारत भी अंग्रेजों का गुलाम था और उस टाइम गाउं के गरीब किसानों को दूद मजबूरन दलालों को बेचना पड़ता था जो कि उनकी मेहनत का एक बड़ा हिस्सा बिचलियों के तोर पर खा जाते थे लेकिन इसके अलामा भी गरीब किसानों के पास कोई आप्टर नहीं था क्योंकि कुछी गीनी चुनी डेरी कमपनियों ने पुरे देश पर अपना कपजा जमा रखा था और गाउं के गरीब दूद उत्पाद को को ही उनका अधिकार दिलवाने के लिए त्रिभू अंदास ने सरदार वल्लब भाई पटेल और मुरार्ची देशाई के साथ अमुल कमपनी की शुरुवात की जिसका रजिस्ट्रेशन 14 दिसंबर 1946 को एक कार्पोरेटिव कमपनी के तौर पर किया गया दोस्तो कार्पोरेटिव कमपनी ऐसी कमपनी होती है इसके बजाए उन्होंने देश के किसानों की सहायता करना पसंद किया और फिर कमपनी जोईन करने के बाद उनके साब ने सबसे बड़ी चुनोती ये आई कि पॉलसन डेरी ने पुरे देश पर अपना कबज़ा जमा रखा था चुकि पॉलसन डेरी उस टाइम की एक मात्र सबसे बड़ी डेरी कमपनी थी इसलिए गरीब किसानों को बिचोलियों के माध्यम से मजबूरन उसी कमपनी को दूद बेचना पड़ता था और वो भी बहुत कम दाम उपर लेकिन तभी गरीब किसानों को उनके हक को याद दिलाते हुए लोगों को समझाया बुझाया गया कि पॉलसन डेरी को दूद ना बेचे और अपने इस कॉर्परेटिव कमपनी को जॉइन करें ताकि बिचोलियों से बचा जा सके और दूद के सही दाम मिल सके धीरे धीरे गरीब किसानों को अमुल कमपनी का यह मौडल समाजाने लगा और इस तरह से बहुत सारे दूद उत्पादक किसान कमपनी के साथ जुड़ने शुरू हो गया और दोस्तों कहते हैं न कि जहां एकता है वहां जीत है अमुल कंपनी के दूद धीरे धीरे पूरे देश में पहुचने शुरू हो गए और फिर वर्गिस कुरियन ने कम से कम लागत में किसानों को जादा से जादा फायदा हो सके ऐसा मौडल तैयार किया उन्होंने दूद की क्वालिटी को चेक करने के लिए और लोगों को सुविधा हो सके इसलिए इस प्रोसेस को कई लेवल बरबाद दिया जिसमें सबसे पहले गाउं गाउं एक यूनियन बनाया गया और वहाँ पर प्लांट के भी अस्थापना की गई गाउं से दूद की क्वालिटी चेक करने के बाद उसे आगे जीलों पर भेज दिया जाता था और फिर वहाँ भी जाच के बाद उसे राज यस्तर पर भेज दिया जाता जहां पर इसकी पैकिंग होती थी और कुछ इसी प्रोसेस के जरिये दूद लोगों के घरों तक पहुंचते थे जल्दी कुरियन की महनत और लगन रंग लाने लगी और अमुल कमपनी एक के बाद एक बड़ी-बड़ी सफलताय हासिल करने लगी लेकिन इस कमपनी के सफलता में एक बड़ा योगदान मिल्क पाउडर का भी था जिसे कि भैंस के दूद से अमुल ने पहले बार बनाया था दरसल वैज्यानिकों का मानना था कि भैंस के दूद का मिल्क पाउडर नहीं बनाया जा सकता लेकिन वर्गिस कुरियान ने सभी को गलत साबित किया और भैंस के दूद के साथ रिसर्च करती हुए एक नई खोचकी और फिर आगे भी अमुल कमपनी ने बहुत सारी उचाईयों को छुआ और आज के समय में अमुल दूद और मिल्क पाउडर के अलावा भी घी, पनीर, आइसक्रीम और मखन जैसी बहुत सारी चीजे बनाता है और अगर आज के समय की बात करें तो अमुल के साथ करी 32 लाख लोग जोड़े हुए हैं जो की रोज दूद की सप्लाई करते हैं और कोरियन के इस कंट्रिबूशन के लिए उन्हें पदम विभूशन, क्रिशी रत्न और पदम स्री जैसे बहुत सारे सम्मान भी मिल चुके हैं और लोग उन्हें मिल्क मैन आफ इंडिया के नाम से जानते हैं हाला कि डॉक्टर वर्गिस कोरियन अब इस दुनिया को छोड़ कर जा जुके हैं 9 सितंबर 2012 को गुजरात में उनके मृत्ती हुई लेकिन दोस्तो ऐसे सक्स भले इस दुनिया में ना हूँ लेकिन उनके विजार और कर्म हमेशा जीवित रहेंगे आपका बहुमोली समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को लाइक करके आप हमारा मनोबल बढ़ा सकते हैं दोस्तो अगर आप हमारे वीडियोस को मिस नहीं करना चाहते तो क्रिपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले आपको यह कहानी कैसी लगी हमें कमेंट करके जरूर बताएं धन्यवाद